फ्रेंड, चेहरे को खूबसूरत दिखाना और चेहरे को खूबसूरत बनाना दोनों अलग बात हैं। यदि आपको चेहरे को खूबसूरत दिखाना है तो आप मेकअप करके भी दिखा सकती हैं, लेकिन बिना मेकअप के खूबसूरत चेहरे को बनाना ये बहुत इम्पोर्टेंट है। वो सब मैं आपको टिप्स इस वीडियो में देने वाला हूँ, ध्यान से वीडियो को सुनते रहना, देखते रहना। देखिए फ्रेंड, मैं आपको चेहरे के लिए कैसे खूबसूरत बनाया जाए वो भी बिना मेकअप के, होंठों के लिए कैसे खूबसूरत रखा जाए वो भी किसी प्रोडक्ट यूज़ करने के बगैर ही, और अपने बालों को कैसे खूबसूरत बनाया जाए वो सब मैं आपको नेचुरल टिप्स इस वीडियो में देने वाला हूं। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल का बटन ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। मैं सबसे पहले आपको बताता हूं आपके होंठों के लिए। फ्रेंड, होंठों के लिए हफ्ते में कम से कम एक बार या दो बार आपको रात के टाइम नींबू के रस की कुछ पाँच या छः बूंदें लेनी है और उसमें चुटकी भर से भी कम हल्दी पाउडर मिला लेना है और उसको मिक्स करते हुए आपको अपने होंठों पर एक उंगली से हौले हौले से मसाज करनी है, ताकि किसी भी कारण से आपके होंठों पर कालापन आ गया है या फिर आपके होंठ फटने लगे हैं या फिर आपके होंठ रूखे रूखे होने लगे हैं तो आप इसको हफ्ते में एक दो बार ज़रूर करिए। आपके होंठ बिल्कुल साफ़ सुथरे और पिंक कलर के आपको नज़र आएंगे। और यदि आप चाहें डेली करना तो डेली, या फिर एक दो दिन छोड़कर करना चाहें तो एक दिन छोड़कर, हमेशा आप अपने होंठों के ऊपर शहद लगाते ही रहें, आपके होंठ हमेशा गुलाबी दिखाई देंगे। तो फ्रेंड, ये हुआ आपके होंठों के लिए। अब मैं आपको बताऊंगा आपके चेहरे के लिए। एक चम्मच शहद, आधी चम्मच नींबू का रस और एक चम्मच कच्चा मिल्क, इन तीनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद अपने फेस को पानी से धोना। फिर इस मिश्रण को आप अपने चेहरे पर हफ्ते में एक बार या फिर दो बार आप अपने चेहरे पर हमेशा इसको लगाते रहें। आपका चेहरा हमेशा बेदाग रहेगा, आपका चेहरा मक्खन की तरह सॉफ्ट रहेगा और आपके चेहरे पर लाइफ टाइम ग्लो रहेगी। तो ये हुआ आपके चेहरे के लिए खूबसूरत बनाने का बहुत ही सुंदर उपाय। अब मैं आपको लास्ट में बताऊंगा आपके बालों के लिए आपको क्या करना चाहिए। फ्रेंड, एक नींबू लेना, उसका पूरा रस निचोड़ लेना एक छोटे सी किसी बॉल में या छोटे से बर्तन में। फिर आपको तीन या चार चम्मच जितने आपके बालों की साइज़ है आपको मुल्तानी मिट्टी का पाउडर चाहिए। और मुल्तानी मिट्टी का पाउडर लेने के बाद आपको फिर उसमें पानी ऐड करना है। पानी मिला लीजिए, एक लेप की तरह इसको तैयार कर लीजिए। फिर इसमें फ्रेंड आपको एक चम्मच नारियल का ऑयल मिलाना है। इन तीनों चीज़ को अच्छी तरह से छोटी सी चम्मच से इसको मिक्स कर लेना। फिर अपने बालों को गीला करना और जिस तरह से आप शैम्पू यूज़ करते हैं शैम्पू की तरह इसको यूज़ करना। फ्रेंड, ये सब जो मैंने तीन टिप्सें बताई हैं, यह आपको बिना मेकअप के ही आपको खूबसूरत बनाएंगी।